देश में vaccination के ऊपर एक मिशन मोड में कार्य किया जा रहा है। हम देखते हैं तो पाते हैं कि हमने 39.5 Crore का आंकड़ा भी पूरा किया है और फर्स्ट डोज के तहत देश में 31.61 Crore डोजेज दी जा चुकी हैं और साथ में सेकेंड डोज में 7.92 Crore डोजेज अब तक देश में दी जा चुकी हैं। इस स्थिति में काम करते हुए हमें अपने समय सामने आने वाले चैलेंजेस को भी समझना पड़ेगा। जहां हमने देखा है कि देश में करीब औसतन चालीस हज़ार केसेज आ रहे हैं उस समय के कंपैरिजन में, जबकि देश में चार लाख के करीब केसेज आते थे, तो यानी कि दस परसेंट केसेज आ रहे हैं। जहां एक स्तर पर यह अच्छी NEWS है, दूसरे स्तर पर हमें यह भी समझना पड़ेगा कि अभी भी कोविड महामारी हमारे बीच में है। हम सेकेंड वेव, चाहे लिमिटेड ज्योग्राफी में ही सही, हम सेकेंड वेव से अभी भी जूझ रहे हैं। पूरे विश्व में भी अगर हम देखें तो आप ये देखेंगे कि जहां उनतीस अप्रैल के समय में देश पूरे विश्व में नौ लाख के करीब प्रतिरोज केसेस रिपोर्ट हो रहे थे, तो अब पिछले कुछ दिनों से पूरे विश्वव्यापी स्थायी पर भी केसेस में ग्रोथ ट्रेजेक्टरी नोट की जा रही है और पिछले चौबीस घंटे में पूरे विश्व में पाँच लाख तिरसठ हज़ार के करीब केसेस रिपोर्ट हुए हैं और यह भी एक सर्ज की तरफ जाता हुआ दिख रहा है। इसी के साथ ही अगर हम अपने आसपास के जो देश हैं उनसे भी तुलना करें तो हम आप देखेंगे कि आसपास के देशों में भी, एशिया के कुछ देशों में भी, जैसे कि पहले इससे पहले हमने बात की एक स्थायी पर यूरोप में भी केसेस में वृद्धि आ रही, उसी तरह हमारे आसपास के जो देश हैं, पड़ोसी देशों में भी केसेस में काफ़ी एक स्पीड से बढ़ता हुआ नोट किया जा रहा है। जैसे म्यांमार में जहां एक वेव के समय में हाईएस्ट केसेस पंद्रह सौ के करीब थे, अब वह तीन गुना करीब फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के करीब केसेस प्रति रोज के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे हैं। इंडोनेशिया में जहां बारह हज़ार आठ सौ केसेस एक वेव के समय में मैक्सिमम नोट किए गए, उसमें भी three point four times in terms of peak, जो कि अभी चवालीस हज़ार केसेस प्रति रोज के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे हैं। और अगर आप देखेंगे इसकी ट्रेजेक्ट्री अभी भी बढ़ती हुई दिख रही है। जैसे कि मलेशिया में जहां चार हज़ार सात सौ केसेस आ रहे थे, वहां अब दस हज़ार के करीब केसेस प्रति रोज रिपोर्ट हो रहे हैं। सिमिलरली आप देखेंगे बांग्लादेश में डिस्टिंक्ट पीक्स आई थी, लेकिन अगर आप अब के आने वाली पीक देखें तो वह उन पीक को भी क्रॉस कर कर उससे हायर केसेस आ रहे हैं। जरूरी है कि हम इसको समझें और उसके तहत जो भी कार्य हमें कोविड की महामारी को अपने देश में बढ़ने से रोकने के लिए करने हैं उस पर सुचारू रूप से हम कार्य करते रहें। इस विषय में हम आप लोगों के सामने लाना चाहेंगे, जैसे अगर आप गूगल का कम्युनिटी मोबिलिटी डेटा देखें और उसे एनालाइज करें तो जहां 20 मई वाले हफ्ते में उस समय पर देश में जैसे कि जो कलर की दृष्टि से दिखाया गया है, तो जो ब्लू कलर के जो मार्क्स हैं वह दिखाते हैं कि जहां पर देश की ओवरऑल मोबिलिटी में माइनस सिक्सटी प्रतिशत तक कमी हुई थी, वह मोबिलिटी अब रिस्टोर होती जा रही है। और अगर हम 10 जुलाई के इस मैप को देखें तो आप देखेंगे कि काफ़ी हद तक यह रेड एरियाज में कन्वर्ट हुआ है, यानी कि वह एरिया जहां या तो लिमिटेड मोबिलिटी रिस्ट्रिक्शंस रह गई हैं, यानी कि मोबिलिटी रिस्टोर हो गई है, बल्कि पुराने समय से भी अधिक मोबिलिटी कुछ हद तक नोट की जा रही है। ज़रूरी है कि जब हम मोबिलिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, जब इस तरीके से हम अपनी लाइफ को फिर से रिलैक्सेशन मोड में निर्वाह करना चाहते हैं, तो हम यह ध्यान रखें कि हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी है, जैसे कि यूज़ ऑफ मास्क, दो गज की दूरी एंड हाइजीन पर हमारा उसी तरह से हम कार्य करते रहें, जो कि हमारे लिए इस कोविड महामारी से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो जैसे एक और एनालिसिस से दिखता है कि ओवरऑल मास्क यूजेज जब हम रिजम्पशन ऑफ एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उसमें भी कुछ हद तक प्रोजेक्टेड डिक्लाइन नोट किया जा रहा है। ज़रूरी है कि जो यह लाइन डॉटेड लाइन के रूप में हम दिखा रहे हैं कि जहां माइनस सेवेंटी फोर प्रतिशत से कम होते हुए एक हमारा करंट प्रोजेक्शन दिखता है, इसको हम रिस्टोर करें और जो ये एक decline in terms of mask usage दिख रहा है उसको हम उसके तहत काम करते हुए मास्क को अपनी लाइफ में एक नए नॉर्मल के रूप में इस्तेमाल करें।